Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, हर साल NTA द्वारा Exam से पहले एक एडवाइजरी जारी की जाती है, तो वो पब्लिक नोटिस के जरिए NTA ने नीट Exam के लिए एडवाइजरी जारी कर दी है। उसमें बातें तो वो सारी वही हैं जो हमने आपको पहले वीडियो बना के बता दिया है, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको घर से निकल के एग्जाम हॉल तक क्या-क्या आपको एक्टिविटी करनी है और क्या-क्या पहन करके जाना है और क्या सामान लेके जाना है साथ में, उसके बारे में एक बार फिर से रिवाइज करवा देता हूं ताकि आपसे किसी प्रकार की कोई गलती ना हो। तो जो एडवाइजरी जारी की है NTA ने, वो एडवाइजरी तो वही है जिसमें कि एक बार बताया गया है कि फोटो और सिग्नेचर आप चेक कर लें। अगर आपके फोटो और सिग्नेचर एडमिट कार्ड में नहीं है तो दोबारा से एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लें। इसके बाद में नीचे इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, वही इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस हैं जो एडमिट कार्ड पर हैं। अब मैं आपको शुरू से बता देता हूं। सबसे पहले आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करें। आपने अगर कर लिया है एडमिट कार्ड तो ठीक है, अदरवाइज तीन पेजेज में एडमिट कार्ड है, वो दो पेज आपको एग्जाम हॉल में लेकर के जाने हैं। तीसरा पेज आप लेकर के जाएं तो जा सकते हैं, अदरवाइज कोई जरूरी नहीं है। दो पेज आपको मस्ट लेकर के जाना है। पहले पेज में आपकी डिटेल्स होगी और उस पे पासपोर्ट साइज का छोटा फोटो पेस्ट करके लेकर के जाना है घर से ही। इसके बाद में लेफ्ट थंब इंप्रेस करना है उसमें फर्स्ट पेज पर, और डिक्लेरेशन में अपना नाम लिखना है और एड्रेस लिखना है, और उसके बाद में सिग्नेचर एग्जाम हॉल में ही होंगे। ये कार्रवाई आपको एडमिट कार्ड के फर्स्ट पेज पर करनी है। second पेज पर बड़ा फोटो पेस्ट करना है और सिग्नेचर एग्जाम हॉल में करने हैं आपको। तो ये दो पेज आपको लेकर के जाने हैं। तो आपको ये पेस्ट करके लेकर के जाना है, बड़ा फोटो second पेज पर और छोटा फोटो फर्स्ट पेज पर। इसके साथ आप एक छोटा फोटो और लेके जाएंगे, पासपोर्ट साइज का फोटो, जो एग्जाम हॉल में अटेंडेंस seat पर पेस्ट करना है। तो ये तीन आइटम तो आपके ये हो गए। तीन का मतलब दो तो आपके पेज हो गए एडमिट कार्ड के और एक हो गया छोटा पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ। इसके बाद में आपको एक आईडी प्रूफ लेकर के जाना है। आईडी प्रूफ मैंने पहले बता रखा है कौन-कौन से आईडी प्रूफ हैं। अगर सभी के पास आधार कार्ड होते हैं तो आधार कार्ड ले जाएं तो बेस्ट है, अदरवाइज आप दूसरी आईडी भी ले जा सकते हैं जिसपे आपका फोटो हो, government आईडी हो। तो ये आईडी कार्ड लेकर के जाना है। इसके अलावा आपको कुछ भी लेकर के नहीं जाना है। एडमिट कार्ड के बारे में काफी स्टूडेंट ये पूछते हैं कि ये ब्लैक एंड व्हाइट होना चाहिए या कलर होना चाहिए, तो दोनों में कोई सा भी चलेगा। ब्लैक एंड व्हाइट भी चलता है और कलर भी चलता है, जो आपकी इच्छा हो वो निकलवा सकते हैं इसमें। इसके बाद पेन वहां एग्जाम हॉल में प्रोवाइड करवाया जाएगा। इसके अलावा आप कुछ भी नहीं लेकर के जाएंगे। एक ट्रांसपेरेंट वाटर बोतल ले जा सकते हैं अगर आप लेना चा-, ले जाना चाहें तो, अदरवाइज वहां पर भी सुविधा होती है ये। इसके बाद जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं, विकलांग कैंडिडेट हैं, वो अपना सर्टिफिकेट लेके जाएंगे और अगर, अ, उन्होंने स्क्राइब यूज कर रखा है तो उसका, अ, जो आइडेंटिटी प्रूफ है वो भी लेकर के जाएंगे उसमें।
इसके बाद आप एग्ज़ाम के लिए समय से पहले पहुंचे। आप पहले प्लान कर लें, सुबह जब घर से निकलें तो अपने एग्ज़ाम हॉल का एक बार माइंड में देख लें कि कितना दूर रहेगा, हमें किस टाइम घर से निकलना है और वहाँ एटलीस्ट आप एक बजे तक तो पहुँच ही जाएँ। डेढ़ बजे लास्ट एंट्री है और ऐसे कैंडिडेट जो पारंपरिक पोशाक में जाना चाहते हैं, जैसे सिख हैं, कृपान पगड़ी वगैरह पहन के जाना चाहते हैं, मुस्लिम जो गर्ल्स कैंडिडेट है बुर्का पहन के जाना चाहते हैं, उनको बारह बजे तक पहुँचना है वहाँ और उसके बाद में बारह बजे पहुँचने के बाद में वहाँ चेकिंग वगैरह होगी, इसलिए उनको एडवांस ही पहुँचना है। तो ये तो हो गई पहुँचने की बात। ड्रेस कोड का ऑलरेडी मैंने वीडियो बना दिया है, फिर भी मैं बता देता हूँ आपको, लॉन्ग स्लीव चाहे टी शर्ट हो चाहे शर्ट हो, वो नहीं पहनना है, वो अलाउ नहीं है। हैवी क्लोथ, कोट, ये इसके बाद में जैकेट्स वगैरह इस प्रकार की चीजें अलाउ नहीं है, हैवी क्लोथ अलाउ नहीं है इसमें। इसके अलावा जो शूज हैं वो अलाउ नहीं है, आप स्लीपर और सैंडल पहन के जा सकते हैं। तो ये ड्रेस कोड हो गया, आप सिंपल सी ड्रेस पहन के जाएँ तो वो बेस्ट रहेगा। इसके बाद में गर्ल्स कैंडिडेट ऑर्नामेंट्स या मेटेलिक आइटम है वो नहीं पहन के जाना है, वो अपने घर ही छोड़ के जाएँ। इसके बाद में जो सामान है आपका, जैसे कि सिंगल कैंडिडेट जाता है, मोबाइल वगैरह है या फिर अदर आइटम्स हैं, तो वो अपने अरेंजमेंट पर किसी शॉप पर या कहीं भी रखे या किसी जानकार को देके जाएँ, वहाँ अंदर ले जाने की परमिशन नहीं है। और इनके इंस्ट्रक्शंस में भी ऐसे लिखा है कि सेंटर पर ऐसी कोई सुविधा नहीं है कि ये सामान वहाँ पर रखा जा सके। तो ये अरेंजमेंट आप पहले ही करके लेकर के जाएँ इसमें। तो इस प्रकार से आपको एग्जाम के लिए समय से निकलना है, ड्रेस कोड जो बता रखा है वो पहन के जाना है और एडमिट कार्ड के साथ में आईडी प्रूफ और एक छोटी फोटो लेकर के जाना है। एडमिट कार्ड के दो पेज जरूर लेके जाना है, उनके बिना आपको एंट्री नहीं मिलेगी। तो ये इस प्रकार से माइंड में बैठा करके आप कल सुबह समय से एग्जाम के लिए निकल जाएँ। मैं ईश्वर से कामना करता हूँ कि आपका पेपर बहुत ही अच्छा हो, आपको अच्छा मार्क्स आए, आप शांति से पेपर करें, घबराने वाली कोई बात नहीं है। आपने पहले भी एग्जाम दिया होगा, काफी सारी एग्जाम दिए होंगे, घबराने से कोई फायदा नहीं होता है। एग्जाम में वही आना है जो आपने पढ़ रखा है, इसलिए आपका एग्जाम अच्छा होगा। मैं ईश्वर से यही कामना करता हूँ। Best of luck.